ऑस्ट्रेलिया के बर्खास्त कप्तान Steve Smith ने हाल ही में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए ball tampering को लेकर अपनी गलतियों पर माफी मांगी। प्रेस कॉन्फ्रेंस में फूट फूट कर रोते हुए Steve Smith ने माफी मांगी और कहा, इस गलती का पछतावा जिंदगी भर रहेगा। Steve Smith ने कहा कि वो इसके लिए कोई भी सजा भुगतने को तैयार हैं। अगर दूसरों के लिए कोई सबक हो सकता है तो मुझे आशा है कि मैं परिवर्तन के लिए एक बल हो सकता हूं। स्मिथ ने कहा कि मैं आशा करता हूं कि समय के साथ मैं अपना आदर वापस पा सकता हूं। cricket दुनिया का सबसे बड़ा गेम है, ये मेरा जीवन रहा है और मुझे आशा है कि ये फिर से हो सकता है। Steve Smith ने कहा कि मैं इस घटना की पूरी जिम्मेदारी लेता हूं। मैं बिल्कुल निराश हूं। ये मेरे नेतृत्व की विफलता है। मैंने गलत फैसले लेने की गंभीर गलती की है। मैं पूरी जिम्मेदारी लेता हूं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में Steve Smith कई बार रो पड़े। स्मिथ ने कहा कि अच्छे लोग भी गलती करते हैं। मैंने भी बड़ी गलती की है कि मैंने ये सब होने दिया। मेरी तरफ से फैसले लेने में गलती की। मैं शर्मिंदा हूं और दिल से माफी मांगता हूं। उम्मीद है कि मैं इस नुकसान की भरपाई कर पाऊंगा। स्मिथ ने रोते हुए ये भी कहा कि मेरी जानकारी में ये पहली बार हुआ है। मैं आपको इस बात का आश्वस्त कर सकता हूं कि ये दोबारा नहीं होगा। मैं ऑस्ट्रेलियाई टीम का कप्तान था, ये सब मेरे सामने हुआ। मैं इस घटना की पूरी जिम्मेदारी लेता हूं। प्रेस कॉन्फ्रेंस खत्म करने से पहले स्मिथ ने कहा कि मैं दिल से शर्मिंदा हूं। मैं cricket को प्यार करता हूं। मैं युवा खिलाड़ियों को इस खेल के लिए प्रेरित करना चाहता हूं। मैं चाहता हूं कि बच्चे इस खेल को खेलें। ये घटना बहुत दुख देने वाली है, काफी तकलीफ देती है। मैंने ऑस्ट्रेलियाई प्रशंसकों को जो दर्द दिया है उसके लिए मैं माफी मांगता हूं। Next nine sports desk की रिपोर्ट।